आज हम एक नॉर्मल से दिखने वाले laser light को microscope में convert करेंगे और देखेंगे tap water में ज़्यादा bacteria या फिर गंदे पानी में So let's find out इस experiment के लिए हमें चाहिए एक laser light और चाहिए एक injection So basically अगर हम laser light को injection से निकलते water droplet के ठूर पास करेंगे तो हम देख पाएंगे कि कितने micro-organism है इस पानी में तो सबसे पहले मैंने syringe में भर लिया tap water फिर लगाया हमने अपना जुगार और set कर लिया अपने प्यारे से setup को जैसे हमें laser light को use करता है तुम देखी सकते हो कि छोटे मोटे कीरे पानी में तुम्हें दिखाई दे रहे होंगे अब बार ये गंदे पानी की तो फटा फट में अपना हाथ साफ करता हूँ साबून से और इसी पानी को भर लेता हूँ injection के अंदर और अब देखते हैं कि इसमें कितने ज़्यादा बैक्टीरियाज है फिर हम इसको भी अच्छे से position पे set कर देते हैं and then मैं जैसे laser light को इसमें मारता हूँ देखता हूँ हट से ही ज़्यादा चिंकु मिंकु बैक्टीरियाज में को दिखाई देते हैं